हेलो स्टूडेंट्स, तो पिछले वीडियोस में आप लोग का सेकंड चैप्टर चल रहा है, जिसमें कि पिछले वीडियोस में आप लोगों ने पढ़ा था लॉजिकल ऑपरेटर, जिसमें एंड और और नॉट के बारे में आप लोग को पढ़ना था। तो आज आप लोग पढ़ेंगे स्यूडो कोड के बारे में। सबसे पहला तो ये लिखा हुआ है पी से, ठीक है। तो आप लोग को ये लग रहा होगा कि इसे प्यूसोडो कोड पढ़ेंगे, नहीं, पर इसे स्यूडो कोड पढ़ते हैं क्योंकि इसका जो पी है वो साइलेंट होता है, ठीक है। तो ये सबसे पहले है क्या, स्यूडो कोड है क्या? तो स्यूडो कोड एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है और ये एक हाई लेवल लैंग्वेज है Computer का, ठीक है, जिसे कि प्रोग्राम को रीड करने में और प्रोग्राम के फ्लो को, मतलब प्रोग्राम कैसा चल रहा है उसे भी अंडरस्टैंड करने में हेल्प करता है, ठीक है। तो pseudo code is an artificial code to understand program flow, ठीक है। ये एक आर्टिफिशियल कोड की तरह काम करता है जो कि प्रोग्राम के फ्लो को देखने में मदद करता है। It is just a practice before producing the final code of programming language. ये एक प्रैक्टिस है जिसमें कि आप लोग कोड डाल डाल के देख सकते हो कोई प्रोग्रामिंग कैसा चलेगा ये फाइनल कोड डालने के पहले, ठीक है। प्रोग्रामिंग करने के समय आप लोग जब प्रोग्राम बनाते हो ना, जब आप कोई प्रोग्राम बनाता है ना तो उसे में कोड डालना पड़ता है। तो वो फाइनल कोड डालने के पहले स्यूडो कोड्स का हेल्प लेके एक बार प्रोग्राम को अच्छे से चलाने का कोशिश करता है, ठीक है। Pseudocode is not, not an actual programming language. It is a compatible with the programming language, so it cannot execute on computer system. ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, बल्कि ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की तरह है जो कि कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को एग्जीक्यूट करने, मतलब उसे ये सेव करने से पहले लिखा जाता है, ठीक है। There are some rules to to be followed before writing a pseudo code. Pseudo code लिखने का भी एक तरीका होता है। दीज आर क्या है, it should be initialize with begin keyword and end with end word. देखो इसमें पहले बिगिन और एंड का यूज होता है। स्टार्ट करने के पहले बिगिन और एंड करने से के बाद एंड, ठीक है। Use except, except keyword for input and display keyword for output. और की कोई भी कीवर्ड को इनपुट लेने के लिए एक्सेप्ट यूज करता है और आउटपुट देने के लिए डिस्प्ले यूज करता है, ठीक है। Use double slash to write comment, और कमेंट लिखने के लिए डबल स्लैश का यूज होता है, ठीक है। Let's see some example of creating pseudo code. Pseudo code to find the sum of two number. कैसे लिखा जाता है। देखो तो यहाँ स्टार्ट करने से पहले बिगिन लिखा गया, उसके बाद except X Y sum equal to X plus Y display sum. तो यहाँ पे हो गया एक्स वाई वो इनपुट लिया, उसके बाद सम किया और उसके बाद आउटपुट डिस्प्ले करने के लिए यहाँ पे डिस्प्ले लिखा, फिर इंड किया। तो आप लोग समझ गए कैसे लिखा जाता है। Pseudo code to find the area of square square तो एक्सेप्ट एस लिया, ठीक है, और स्क्वायर निकालने के लिए, एरिया निकालने के लिए एस इंटू एस किया और फिर डिस्प्ले करने के लिए, आउटपुट डिस्प्ले करने के लिए डिस्प्ले लिखा, फिर इंड किया, ठीक है। तो समझ गए, स्टार्ट करने के लिए बिगिन और इंड करने के लिए, ख़त्म करने के लिए इंड। जैसे कि आप लोग एल्गोरिथम के बारे में क्लास फाइव में पढ़े थे, उसी ये एक उसी का टाइप है। Pseudo code is an artificial and informal language that help programmings programmers to develop algorithms. मैंने बताया ना, ये एल्गोरिथम्स का एक टाइप है। You will learn about algorithm in next chapter. आप लोग का इस इस क्लास में एल्गोरिथम के बारे में पढ़ना है नेक्स्ट चैप्टर में, जो कि आप लोग फाइव क्लास में पढ़ चुके हो कि कैसे एक स्टेप को लिखा जाता था, ये ओवल ओवल से स्टार्ट करके फिर एंड करके, ठीक है। तो आप लोगों का ये चैप्टर ख़त्म हो गया। अब आप लोग इसका जो है ऑब्जेक्टिव बना लोगे, ठीक है।